विधान सभाच नौव से पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गेहलोत ने बड़ा दाव चलते हुए 100 यूनिट तक बिजली फ्री करने का ऐलान कर दिया है उन्होंने वीडियो जारी करते हुए कहा कि महगाई राध शिवरों के अलोकन वो जन्ता से बात करने पर फिड़बैक आया कि बिजली बिलों से मिलने वाली स्लैव वार छूट में थोड़ा सा बदलाव किया जाए मही महीने में बिजली बिलों में आय फ्यूल सरचार्ज को लेकर भी जन्ता से फिड़बैक में लिया जिसके आधार पर बड़ा फैसला लिया गया है सौ यूनिट प्रतिमाह तक बिजली बिलों का बिजली बिल उक्षोने होगा उन्हें परवद कोई बिल नहीं देना होगा यूनिट तक तमाम प्रदेश राष्यों को जो कित्ती बिली कर्यों गरें तक भी फ्री दी जाए उसके अलावा इंचन जो दिया जारा अन्य चार्जे हैं वो चार्जे ले जाएंगे इसका उनको भी बहुत बड़े रात मिलेगी और अब वो भवरिश्य के अंदर शो इनिट पुरी त्रेक 3 दोसरे इनिट अगर बिलिक का वेडियू करते हैं उनके लिए भी बहुत बड़े रात होगी उनको अब कोई फिक्स चार्जे बहुत भारी जबाब पड़ता है परिवार पर और ये फीडवेग मुझे मिला और जो लोग मिलना है मुझसे उनको चिंता ही थी कि ये फिक्स चार्जे माधिम से जो दो लोगी निट तक भी बेजली उप्वोग करते हैं उनको भी तक्लिप आएगी अब मिल करत चुनाओ जीतने के लिए कॉंग्रेस ने फ्री बिजली को ब्रहमास्त्र बना लिया है करनाटक में भी कॉंग्रेस ने सौ यूनिट मुफ्त बिजली की करेंटी दी इसके अलावा हिमाचल में भी कॉंग्रेस ने लोगों को तीन सो यूनिट फ्री बिजली देने का वदा कि इन दोनों ही राजियों में पार्टी को जीत मिली जिसके बाद कॉंग्रेस सबन ने राजियों में मुफ्त विजली का एलान कर रही है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें। तो जुड़े रहे हमारे साथ।